नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Champaran Satyagraha के अग्रदूत राजकुमार शुक्ल के बारे में। साल 1917 में सिर्फ Champaran के ही इतिहास में नहीं बल्कि संपूर्ण भारतवर्ष के इतिहास के लिए यह महत्वपूर्ण साल था। उस साल ही भारत के इतिहास में Satyagraha के पवित्र एवं ज्वलंत उदाहरण का अनूठा प्रयोग प्रारंभ हुआ था, जिसने समस्त भारतवर्ष को एक नई रोशनी दी थी। इसी रोशनी की डोर था Mahatma Gandhi Champaran Satyagraha की राह के जरिए सांच को आंच नहीं की पुरानी कहावत की सत्यता का संपूर्ण विश्व के लिए उद्घाटित किया था। Champaran विजय Satyagraha की जीत तो थी ही, साथ ही साथ एक अटल विश्वास और निश्चल श्रद्धा की भी जीत थी। जी हाँ, राजकुमार शुक्ल का अखंड विश्वास और उनकी अशेष श्रद्धा ही Champaran Satyagraha की सफलता की नींव थी। Champaran का एक छोटा सा किसान सतबरिया के छोटे से गांव में रहते थे, बस लिखना पढ़ना भर जानते थे। हालांकि प्रतिदिन अपनी डायरी अवश्य लिखते थे। वे अंग्रेजी के अत्याचारों के विरुद्ध स्वयं भी संघर्ष करते और लोगों के अत्याचार के खिलाफ जागृत भी करते थे। भले ही इसके कारण उन पर और उनके परिवार पर मुसीबतों और विपरीत परिस्थितियों का पहाड़ टूट पड़ा था, लेकिन फिर भी उन्होंने कभी हार नहीं माना। अंग्रेजों के तत्कालीन तीन कठिया व्यवस्था के तहत हर बीघे में तीन कट्ठे जमीन पर नील की खेती करने के किसानों के लिए व्यवस्था उत्पन्न करने का विरोध करते हुए पंडित राजकुमार शुक्ल ने वहां किसान आंदोलन की शुरुआत की। इसके एवज में दंड स्वरूप उन्हें कई बार अंग्रेजों के कोड़े और प्रताड़ना का शिकार होना पड़ा। क्षेत्र के किसानों की बदहाल स्थिति को देखते हुए पंडित शुक्ल ने Mahatma Gandhi से मिलने का निर्णय किया। फिर एक दिन दिसंबर 1916 में कांग्रेस के राष्ट्रीय अधिवेशन में बिहार के किसानों का प्रतिनिधित्व बनकर वह लखनऊ गए और Champaran के किसानों की दुर्दशा को शीर्ष नेताओं के समक्ष रखा। नील की खेती करने वाले रैयत राजकुमार शुक्ल ने बार बार वहां आने का आग्रह किया। गांधी जी इनकार नहीं कर सके। पंडित शुक्ल के अनुरोध पर Mahatma Gandhi Champaran आने को तैयार हो गए। राजकुमार शुक्ल के साथ बापू 10 अप्रैल 1917 को कोलकाता से पटना और मुजफ्फरपुर होते हुए मोतिहारी आए। नील की फसल के लागू तीन कठिया खेती के विरोध में गांधी ने Champaran में Satyagraha का पहला सफल प्रयोग किया। गांधी जी जब Champaran पहुंचे और फिर वहां से किसानों के आंदोलन की जो धार मिली, उन्होंने देश को आज़ादी के मुकाम तक पहुंचा दिया। दरअसल Champaran किसान आंदोलन ही देश की आज़ादी की पहली संवाहक बना था। वहां से किसानों के त्याग, बलिदान और संघर्ष की वजह से आज हम आज़ाद भारत में सांस लेने के लिए स्वतंत्र हैं। यह लड़ाई अहिंसक तरीके से लड़ी गई। इससे वहां के अखबारों में भरपूर चर्चा हुई, जिसमें आंदोलन की जनता का खूब साथ मिला। इसका परिणाम यह हुआ कि अंग्रेजी सरकार को झुकना पड़ा। इस तरह वहां पिछले 135 सालों से चली आ रही नील की खेती धीरे धीरे बंद हो गई। साथ ही नील के किसानों का शोषण भी हमेशा के लिए खत्म हो गया। चंपारण आंदोलन देश की आज़ादी के संघर्ष का मजबूत प्रतीक बन गया था और इस पूरे आंदोलन के पीछे एक पतला दुबला किसान था जिसकी जिद ने गांधी जी को चंपारण लाने के लिए मजबूर कर दिया। हालांकि राजकुमार शुक्ल को भारत के राजनीतिक इतिहास में वह जगह नहीं मिल सका जो मिलनी चाहिए थी। इनके कृत्य को याद करने के लिए भारत सरकार द्वारा दो स्मारक डाक टिकट भी प्रकाशित किया गया है। बिहार से जुड़े हुए और भी ऐसे ही हस्तियों के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।